दोस्तों नमस्कार, my self doctor Brahmjeet Singh Chauhan. मैं आप सभी का अपने चैनल Doctor G पर हार्दिक स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अपने फैमिली के साथ खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे spleen के बारे में। spleen जिसको हम तिल्ली के नाम से भी जानते हैं, कि इसका क्या काम होता है और यह हमारी बॉडी में क्या रोल निभाती है। दोस्तों spleen के बारे में अगर हम बात करते हैं तो spleen हमारे शरीर के अंदर लेफ्ट साइड होती है और बिल्कुल पेट से लगी हुई होती है। दोस्तों spleen जो है, अगर हम उसके कलर की बात करें तो वह डार्क पर्पल कलर की होती है और बहुत छोटे आकार की होती है और यह खील जैसे आकार में पाई जाती है। दोस्तों अगर हम इसके काम की बात करें तो यह हमारे शरीर के अंदर हमारे ब्लड को प्योरीफायर करने का काम करती है। सेकंड, अगर हमारे जो हमारे शरीर में इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसको बूस्ट करने का काम करती है, उसको मजबूत करने का काम करता है। जब भी हमारे शरीर में कोई भी प्रॉब्लम होगी या कोई सी भी जैसे इन्फेक्शन होता है या कुछ भी कोई किसी ऑर्गन में दिक्कत होती है तो तब तब यह spleen हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत कर कर उस ऑर्गन को या उस प्रॉब्लम को ख़त्म करने का काम करती है। सेकंड, अगर हम बात करें कि यह कब कब इसका इन साइज बढ़ जाता है या यह कब कब इसमें प्रॉब्लम हो जाती है या किस वजह से प्रॉब्लम हो जाती है, जब जब हमारी बॉडी के अंदर कहीं भी किसी भी ऑर्गन में कैंसर होगा, मतलब कि ट्यूमर हो जाएगा, या फिर हमारे शरीर में ब्लड कैंसर हो जाता है, या फिर लीवर से रिलेटेड अगर हमारे शरीर में कोई भी प्रॉब्लम होती है जैसे कि हेपेटाइटिस सी, बी या हमारे लीवर पर स्वेलिंग आना, अनदर कुछ भी हर हमारे लीवर में प्रॉब्लम होती है तो यह spleen ka size बढ़ जाता है। अब अगर हम बात करें कि यह हम कैसे ठीक कर सकते हैं या फिर हम कैसे इसको इलाज कर सकते हैं, ट्रीटमेंट कर सकते हैं, तो दोस्तों हमारे बॉडी के अंदर किसी भी शरीर, हमारी बॉडी के अंदर जिस भी ऑर्गन में प्रॉब्लम हो रही है, सबसे पहले तो हम उसको ठीक करने की कोशिश करेंगे, उसका ट्रीटमेंट करेंगे और साथ-साथ में हम तिल्ली को अपने साइज में लाने के लिए, उसका साइज नॉर्मल लाने के लिए हम एक जो कि डाबर कंपनी की आती है उसको हम सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। और दूसरी बैद्यनाथ की आती है रोहितकारिष्ट, हम उसको सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इन दोनों सिरप में से कोई सी एक सिरप हम उसका सेवन करते हैं तो वह हमारी तिल्ली मतलब कि spleen के साइज को नॉर्मल लाने में बहुत सहायक होती है। और साथ-साथ में जिस वजह से वह spleen ka size बढ़ा है हम उसका ट्रीटमेंट करते हैं तो हमारा spleen ठीक हो जाता है और हमारी बॉडी में वह अपना काम निरंतर अच्छी तरह से करता रहता है। तो दोस्तों, हम अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारी बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें। दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।